इन नोटों की किस्मत देखिए ना तो उसको मिल सके जिसने इन्हें बतौर रिश्वत मांगा था ना सबूत के तोर पर पुलिस को और ना ही ये नोट मुकदमे के बाद उसको वापस मिल पाएंगे जिसने बतौर रिश्वत की नोट दिये थे गैस पर जलाये गए इन नोटों में से एक भी नोट साबुत नहीं बचा है जले हुए नोट देखकर आप समझ ही गए होंगे कि मामला रिश्वत के लेंदेन का है ये वारदात है आंदरपरदेश के शहर नगर कुर्नूल की जब यहां के वेल्डेंडा मंडल के तहसिलदार क कहने पर एक शक्स को पांच लाक रुपे की रिश्वत पहुचाई गई थी लेकिन जैसे ही वो शक्स पैसे देकर घर से बाहन निकला आंदरपरदेश के एंटी करप्शन ब्योरों ने चापे मारी कर दी पुलिस्टीन ने जैसे ही घर की चौकट पर दस तक दी रिश्वत लेने वाले ने रिश्वत के पांच लाक रुपे ले जाकर गैस पर रखे और उन्हें आग के हवाले कर दिया। किसी तरह से पुलिस्टीन घर के अंदर दाखिल हुई और चले हुए नोटों को अपने कबजे में ले लिया। बरामद नोट पांच सो और दो हजार के हैं। नोटों की बरामदगी के बाद पुलिस्टीन ने इस मामले में आरोपी तहसिलडार को भी गिरफतार कर लिया है। तहसिलडार ने खदान लीज और एनोसी देने के लिए कधित तोर पर शिकायत करता से रिश्वत लेने के लिए इस नीजी वैक्ति को तयार किया था। दरस वहाँ पर भी बतौर सबूत पुलिस ने रिश्वत लेने वाले के हाथ धुलाए और उसने तीन बोटल गुलावी पानी बरामत किया। इससे पहले राजिस्तान के सिरोही में भी ऐसा ही मामला सामने आया था। वहाँ पर भी जब एंटी करप्शन ग्योरो की टीम ने छप सीरियल नमबर नोट किया जाता है और वो केज के दोरान बतौर सबूत की सीरियल नमबर रखे जाते हैं। ऐसे में नोट जलाने के बाद भी अगर नोट का एक भी सीरियल नमबर मेल खाता है तो वह रिश्वत लेने वाले के खिलाफ पुकतर सबूत माना जाता है। झाल झाल